आज दिल्ली हाई कोर्ट में स्कूलों में योग अनिवार्य करने के मामले पर सुनवाई हुई। अच्छी बात यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, जो आयुष मंत्रालय है, उसने अपना जवाब दाखिल किया है और ये कहा है कि आठवीं तक अगर योग अनिवार्य किया जाएगा तो इससे बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास होगा, जो बच्चों में हिंसा की प्रवृत्ति है वो प्रवृत्ति भी कम होगी। तो अल्टीमेटली आयुष मंत्रालय ने आज मेरी याचिका का समर्थन किया है, लेकिन चूंकि सिलेबस में डालना आयुष मंत्रालय का काम नहीं है, सिलेबस में डालना शिक्षा मंत्रालय का काम है और दिल्ली सरकार का भी इस पर कोई जवाब नहीं आया था, एनसीईआरटी का जवाब नहीं आया था, तो इसलिए आज कोर्ट ने दिल्ली सरकार को, एनसीईआरटी को, एनसीपीसीआर को और केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय को कहा है कि आप लोग भी अपना अपना जवाब दाखिल करिए। मेरा यही कहना है कि अलग-अलग विषय पढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है हेल्थ एंड योगा साइंस, जिससे बच्चों का शारीरिक विकास होगा, मानसिक विकास होगा, उनमें कल्चर डेवलप होगा, उनके अंदर हिंसा की प्रवृत्ति खत्म होगी, उससे देश का विकास होगा, वो नहीं पढ़ाया जाता है। इसलिए कम से कम आठवीं तक, यानी जहाँ भी बच्चे चौदह साल तक पढ़ते हैं, चाहे वो स्कूल हो, कॉन्वेंट स्कूल हो, गुरुकुल हो या मदरसा हो, जो भी हो, लेकिन जहाँ भी चौदह साल तक के बच्चे पढ़ते हैं योग अनिवार्य होना चाहिए। अब चूंकि अब आज दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय का जवाब नहीं आया था, आज मा-, मामला एडजर्न हो गया है। अगली सुनवाई इस पर सत्ताईस जुलाई को है और मैं आशा करता हूं कि दिल्ली सरकार भी इस याचिका का समर्थन करेगा, शिक्षा मंत्रालय भी समर्थन करेगा, एनसीईआरटी इस पर एक सिलेबस डेवलप करेगा और बहुत जल्दी पूरे देश में आठवीं तक पूरे देश में मदरसा, मिशनरी स्कूल, गुरुकुल, सरकारी स्कूल, प्राइवेट स्कूल, सभी स्कूलों में योग अनिवार्य हो जाएगा।